नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। चलिए आज फिर से हम मौजूद हैं एक नई स्टोरी के साथ। यह कहानी सावित्री नाम की एक बूढ़ी महिला की है, जो एक अनाथ आश्रम में रहती थी। सावित्री कभी एक खुशहाल परिवार का हिस्सा थी। उसका एक बेटा और एक बेटी और उसका जीवन उनके साथ हंसी खुशी बीत रहा था। लेकिन समय ने उसे ऐसी जगह पहुंचा दिया जिसके बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं था। सावित्री ने अपने बच्चों को बड़े प्यार से पाला था। उनके पिता का निधन तब हो गया जब बच्चे छोटे छोटे थे और सावित्री ने अकेले ही दोनों की परवरिश की थी। उसने अपने बच्चों के लिए हर त्याग किया, अपने सपनों को छोड़ दिया ताकि उनके भविष्य को उज्जवल बना सके। बेटा पढ़ लिख कर एक बड़े शहर में नौकरी करने चले गया, जबकि बेटी की शादी हो गई और वह अपने ससुराल चली गई। समय के साथ दोनों बच्चे अपनी अपनी ज़िंदगी में व्यस्त हो गए। धीरे धीरे सावित्री से मिलने और बात करने का सिलसिला कम होता गया। बेटे ने कहा कि वह बहुत व्यस्त है और बेटी ने ससुराल की जिम्मेदारियों का हवाला देकर दूरी बना ली। सावित्री का मन बहुत दुखी था, लेकिन उसने खुद को समझाया कि उनके पास अपने जीवन की जिम्मेदारियां है। सावित्री अब अकेली रह गई थी। उसके घर की दीवारें उसे उसकी यादों के साथ अकेला छोड़ देती थी। उसकी उम्र बढ़ती जा रही थी और वह दिन प्रतिदिन कमज़ोर हो रही थी। उसके पास अब कोई नहीं था जो उसका ख्याल रख सके। एक दिन उसने फैसला किया कि वह इस अकेलेपन को और नहीं सह पाएगी। वह अपने घर को छोड़कर शहर के एक अनाथ आश्रम में चली गई, जहां वह अनाथ बच्चों की देखभाल करती थी। अनाथ आश्रम में सावित्री ने नई जिंदगी शुरू की। वहाँ के छोटे छोटे बच्चे उसकी परछाई बन गए। वह बच्चों को अपने हाथों से खाना खिलाती, उनकी देखभाल करती और उन्हें प्यार से कहानियाँ सुनाती। आश्रम के बच्चों ने उसे दादी कहना शुरू किया और सावित्री को उनमें अपने खोए हुए परिवार की झलक दिखने लगी। उन बच्चों के साथ उसने अपना दुख और अकेलापन भूलना शुरू कर दिया। दोस्तों, हालांकि सावित्री ने अपना जीवन आश्रम में बिता दिया, लेकिन उसकी आंखें हमेशा अपने बच्चों की राह देखती रही। उसे उम्मीद थी कि एक दिन उसका बेटा और बेटी उसे लेने आएंगे, उससे मिलेंगे और उसका ख्याल रखेंगे। लेकिन दिन, महीने, साल बीत गए और किसी ने उसकी सुध नहीं ली। एक दिन सावित्री बहुत बीमार हो गई। आश्रम के लोगों ने उसका इलाज कराया, लेकिन उसकी हालत इतनी बिगड़ती जा रही थी। उसने अपनी आखिरी ख्वाहिश के रूप में अपने बच्चों को देखने की इच्छा जताई। आश्रम के प्रबंधक ने किसी तरह उसके बेटे और बेटी को खोजकर उन्हें सावित्री की हालत के बारे में बताया। जब दोनों बच्चे अपनी माँ के पास पहुँचे, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। सावित्री अपनी अंतिम साँसें ले रही थी। उसने अपने बच्चों को देखा और लेकिन उसकी आँखों में कोई शिकायत नहीं थी। उसने धीरे से कहा, मैंने तुम लोगों से कभी कुछ नहीं चाहा, बस यही चाहती थी कि मेरे आखिरी समय में तुम मेरे पास रहो। अब मैं चैन से जा रही हूँ। सावित्री ने अपनी आखिरी सांस ली और उसके बच्चे उसकी खामोशी में छिपे उस दर्द को कभी नहीं समझ सके जो उसने सालों तक सहा था। अनाथ आश्रम के बच्चे और स्टाफ ने उसे बहुत प्यार से अंतिम विदाई दी, क्योंकि वे ही उसके असली परिवार बन गए थे। सावित्री की यह कहानी हमें सुनाती सिखाती है कि बूढ़े माँ बाप को सिर्फ हमारी आर्थिक मदद की नहीं, बल्कि हमारे प्यार और समय की भी ज़रूरत होती है। हमें उनके साथ समय बिताना चाहिए, क्योंकि हमारे जीवन का सबसे बड़ा खजाना हमारे माँ बाप होते हैं। प्यारे दोस्तों, एक छोटे से शहर में जहाँ ज़्यादातर लोग एक दूसरे को जानते थे, एक पुराना विशाल हवेली थी। यह हवेली कई सालों से खाली खाली पड़ी थी और लोगों का कहना था कि उसमें कुछ अजीब घटता है। हवेली के आसपास के लोग अक्सर वहाँ से अजीब अजीब आवाज़ें सुनने की बात करते थे, लेकिन कोई भी अंदर जाने की हिम्मत नहीं करता। एक दिन शहर में एक नया परिवार आया। परिवार में केवल दो लोग थे, एक लेखक आरव और उसकी पत्नी श्रुति। आरव को शांति में लिखना पसंद था और वह किसी नई जगह की तलाश में था जहाँ वह अपना उपन्यास लिख सके। उन्होंने उस हवेली के बारे में सुना और उसे खरीदने का फैसला किया, क्योंकि वह सस्ती थी और उन्हें वहाँ की खामोशी आकर्षित करती थी। पहले कुछ दिन शांति से बीते, लेकिन फिर धीरे धीरे अजीब अजीब घटनाएँ होने लगी। रात को हवेली के गलियारों में किसी के चलने की आवाज़ें सुनाई देती थी, जबकि वहाँ कोई नहीं होता। कभी कभी श्रुति का महसूस होता कि कोई उसे देख रहा है, जबकि कमरे में वह अकेली होती। एक रात आरव अपने लेखन में डूबा हुआ था। अचानक उसके सामने रखी मोमबत्ती बुझ गई। उसने सोचा कि हवा का झोंका होगा, लेकिन तभी उसे एक अजीब से सर्द हवा महसूस हुई। उसने इधर उधर देखा, लेकिन कुछ भी नहीं देखा। तभी उसे अपने कंधे पर किसी के हाथ का स्पर्श महसूस हुआ। उसने तुरंत पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था।
वह घबरा गया और श्रुति को जगाया। उन्होंने उस रात साथ रहने का फैसला किया। अगले दिन आरव ने फैसला किया कि वह इस रहस्य का पता लगाएगा। उसने शहर के पुराने लोगों से उस हवेली के बारे में पूछताछ की। उसने सुना कि उस हवेली में कई साल पहले एक औरत की हत्या कर दी गई थी और तब से उसकी आत्मा वहां भटक रही है। वह आत्मा अपने हत्यारे से बदला लेने के लिए वहां रह रही थी। आरव ने सोचा कि यह केवल एक पुरानी कहानी होगी, लेकिन फिर उसने हवेली के तहखाने में जाने का फैसला किया। तहखाने का दरवाज़ा वर्षों से बंद था। जब उसने दरवाज़ा खोला तो एक भारी धूल की परत और एक अजीब से गंध ने उसे घेर लिया। वहाँ एक पुराना ट्रक पड़ा हुआ था। उसने ट्रक खोला तो उसमें एक पुरानी डायरी मिली। डायरी में उस औरत की कहानी थी। वह औरत जिसका नाम आर्या था, उसके पति द्वारा धोखा दी गई थी, फिर उसकी हत्या कर दी गई। उसकी आत्मा को शांति नहीं मिली। वह अपने हत्यारे से बदला लेने की प्रतीक्षा कर रही थी। आरव ने जैसे ही डायरी को पढ़ा, अचानक से हवेली के दरवाजे खुद ब खुद बंद हो गए। हवा में आर्या की दर्द भरी चीखें गूंजने लगी। आरव समझ गया कि हवेली में कुछ समय और बिताना खतरे के खतरनाक हो सकता है। उसने तुरंत श्रुति से को वहां से बाहर निकलने के लिए कहा। वे दोनों जैसे ही हवेली से बाहर निकले, हवेली के सारे दरवाजे अपने आप बंद हो गए, जैसे कि आर्या की आत्मा ने अब उन्हें हमेशा के लिए विदा कर दिया हो। आरव और श्रुति ने तुरंत फैसला किया कि वे उस शहर को छोड़ देंगे और फिर कभी उस हवेली का नाम भी नहीं लेंगे। कई सालों बाद किसी ने उस हवेली को फिर से खरीदने की कोशिश की, लेकिन वह फिर से खाली रह गई। लोग कहते हैं कि उस हवेली में आज भी आर्या की आत्मा भटकती है, अपनी न्याय की प्रतीक्षा में। यह कहानी एक बूढ़े किसान हरिदास की है, जो अपने तीन बेटों के साथ एक छोटे से गांव में रहता था। हरिदास ने अपनी पूरी ज़िंदगी खेतों में मेहनत करने से दिन रात एक कर दी, ताकि उसके बेटे अच्छी ज़िंदगी जी सके। उसने उन्हें अच्छी शिक्षा दी और अपनी पूरी संपत्ति उनके नाम कर दी, यह सोचकर कि बुढ़ापे में उसके बेटे उसका ख्याल रखेंगे। समय बीतता गया और हरिदास बूढ़े हो गए। उनके शरीर की ताकत घटने लगी और वे अब खेती का काम नहीं कर सकते। उन्होंने सोचा कि अब उनके बेटों का वक्त है कि वे उनका ख्याल रखें। तीनों बेटे अब अपनी अपनी ज़िंदगियों में व्यस्त थे। बड़ा बेटा व्यापार में लग गया था, मंझला बेटा सरकारी नौकरी में था और छोटा शहर में नौकरी करता था। एक दिन हरिदास बीमार हो गए। उन्होंने बड़े बेटे से कहा, बेटा मैं बीमार हूँ, मुझे डॉक्टर के पास ले चलो। बड़ा बेटा बोला, पिताजी मैं अभी बहुत व्यस्त हूँ, मेरे पास समय नहीं है, आप खुद ही डॉक्टर से मिल लीजिए। हरिदास को यह सुनकर दुख हुआ, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं कहा। फिर उन्होंने मंझले बेटे से मदद मांगी तो उसने भी कहा, पिताजी मेरी नौकरी बहुत व्यस्त है, मैं भी नौकरी में व्यस्त हूँ, मैं समय नहीं निकाल सकता, आप खुद देख ले। छोटे बेटे से भी उन्होंने यही बात कही, लेकिन उसने भी शहर में अपनी जिम्मेदारियों का बहाना बनाकर पिताजी को टाल दिया। हरिदास ने अपनी पूरी ज़िंदगी अपने बच्चों के लिए लगा दी, लेकिन अब जब उन्हें सहारे की ज़रूरत थी, उनके बेटे उनका साथ छोड़ चुके थे। गांव के लोग उनकी हालत देखकर परेशान थे, लेकिन वे भी ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते थे। हरिदास ने धीरे धीरे खुद को सबसे दूर कर लिया। वह गांव के पुराने मंदिर में जाकर अकेला बैठा रहते, जहां वह अपनी तकलीफ़ों को भगवान से साझा करते। एक दिन गांव में एक बड़ा त्योहार था और हर कोई अपनी अपनी खुशियों में व्यस्त था, लेकिन हरिदास अकेले अपने घर के बाहर बैठे थे। तभी गांव के एक बुजुर्ग ने उनसे पूछा, हरिदास भाई, तुम्हारे बेटे कहाँ हैं? वे तो कभी तुम्हारे साथ दिखाई नहीं देते। हरिदास ने एक हल्की मुस्कान के साथ कहा, मेरे बेटे अब बड़े हो गए हैं, उनके पास मेरे लिए समय नहीं है। मैंने सोचा कि मैं उनके बुढ़ापे का सहारा बनूंगा, लेकिन शायद यह बात उन्हें समझ नहीं आई। कुछ दिनों बाद हरिदास की तबीयत और बिगड़ गई, उन्हें बिस्तर पर ही रहना पड़ा। अब भी उनके बेटों ने उनकी सुध नहीं ली। गांव के लोग उन्हें खाना पानी देने लगे, लेकिन हरिदास का दिल टूट चुका था। वह दिन रात अपने बेटों की राह देखता, लेकिन कोई नहीं आया। आखिरकार एक दिन हरिदास ने अपनी अंतिम सांस ली। जब उनके बेटों को यह खबर मिली तो वह गांव पहुंचे। तीनों ने देखा कि उनके पिता अब उस दुनिया में नहीं रहे। गांव के लोगों ने उन्हें खरी खोटी सुनाई कि उन्होंने अपने पिताजी की देखभाल क्यों नहीं की। तब जाकर बेटों को अपनी गलती का एहसास हुआ, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। हरिदास ने अपनी पूरी ज़िंदगी अपने बच्चों के नाम कर दी थी, लेकिन उन्हें मिला सिर्फ अकेलापन और उपेक्षा। यह कहानी हमें सिखाती है कि माता पिता का सम्मान और सेवा सबसे बड़ा धर्म है, और अगर हम उनके साथ अन्याय करते हैं तो जीवन में हमारी सारी सफलताएं व्यर्थ हो जाती है। यह कहानी यहीं समाप्त होती है।
यह एक छोटे से गांव की कहानी है जहां एक लड़की नंदिनी रहती थी। नंदिनी अपनी मासूमियत और खूबसूरती के लिए पूरे गांव में मशहूर थी। वह अपनी माँ के साथ रहती थी और अपनी छोटी सी दुनिया में खुश थी। गांव के पास एक घना जंगल था जिसे लोग डरावना मानते थे। कहा जाता था कि वहाँ एक रहस्यमय बूढ़ा रहता है जो किसी को भी जंगल में जाने नहीं देता। लेकिन नंदिनी को उस जंगल से कोई डर नहीं लगता था। वह अक्सर वहाँ जाती और जंगली फूलों को तोड़कर अपनी माँ के लिए लाती थी। एक दिन नंदिनी जंगल के ओर अंदर चली गई। अचानक उसकी नज़र एक खूबसूरत सफ़ेद हिरण पर पड़ी। वह हिरण को देखते ही मंत्रमुग्ध हो गई और उसके पीछे पीछे चलने लगी। हिरण उसे जंगल के गहरे हिस्से में ले गया, जहां उसने एक सुनहरा तालाब देखा। तालाब के पानी में उसने अपना प्रतिबिंब देखा, जो उसे और भी आकर्षक लग रहा था। तभी वह बूढ़ा व्यक्ति वहां आया और बोला, यह तालाब जादुई है। जो भी इसे छूता है उसकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाती है। लेकिन इसकी एक शर्त है, जो भी यहाँ आता है उसे अपना एक सपना त्यागना होता है। नंदिनी को यह सुनकर अचंभा हुआ। उसने अपने जीवन के सबसे बड़े सपने के बारे में सोचा और वह था अपनी माँ को खुश रखना। वह असमंजन में पड़ गई। एक तरफ उसकी माँ की खुशियाँ, दूसरी तरफ उसकी अपनी इच्छाएं। काफ़ी सोच विचार के बाद नंदिनी ने तालाब को छूने का निर्णय लिया। लेकिन जैसे ही उसने तालाब को छुआ, उसने अपनी माँ की मुस्कुराहट की झलक देखी। उसने तुरंत अपने हाथ पीछे खींच लिए और महसूस किया, कोई भी इच्छा उसकी माँ की खुशी से बढ़कर नहीं हो सकती है। बूढ़ा व्यक्ति मुस्कुराया और बोला, तुमने सही निर्णय लिया नंदिनी। असली खुशी अपनी इच्छाओं को पूरा करने में नहीं, बल्कि अपनों को खुश करने में है। और कहते ही वह बूढ़ा व्यक्ति गायब हो गया। नंदिनी खुशी खुशी घर लौट अपनी माँ को सारी कहानी सुनाई। उसकी माँ ने उसे गले से लगाया और कहा, सच्ची खुशी हमेशा दूसरों की खुशी में छिपी होती है। उस दिन से नंदिनी ने कभी अपनी इच्छाओं को अपनी माँ की खुशी से ऊपर नहीं रखा। वह दोनों खुशहाल जीवन जीने लगे। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जिन्होंने हमारा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उनका बहुत बहुत धन्यवाद।